नमस्कार साथियों मैं कुनाल आप सभी का संस्कृती PCS YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं जैसे कि आप सभी लोग को पता है कि यूपी PCS का नोटिफिकेशन आ चुका है और सभी लोग जल्द से जल्द फॉर्म भर दीजिएगा क्योंकि बात के लिए इंतजार मत कीजिएगा कि सुध्रिन किया जाएगा तो हर एक त्यारी में आप सभी को पता है कि प्रिविएस एर कोशन डिसक्रशन के लिए हमेशा बोला ही जाता है कि पिछले वर्ष के प्रशन देखो किस प्रकार का पैटन चल रहा है आयो क्या क्या पूछ रहा है थोड़ा फोकस करो चीजों को ज सब्सक्रशन के अप लोगों ने वह सब भी वीडियो देख लिए होंगे आज की जो वीडियो हम लोग की है इसमें हम लोग बात करने वाले हैं 2022 में पूछे गाए इतिहास तता कला और संस्क्रिती के परशनों की शेशन बेहद मेतवपूर्ण है और कुछ प्रशन आप लोग के सामने प्रस्तूत किये जाएंगे देखते हैं किस प्रकार्सन को सॉल्व कर सकते हैं या कहीं कोई ट्रिक हमारी मदद कर रही है तो क्या क्या चीज़े हो सकती है जो हमारे लिए अग्जाम को असान बनाएग तो देखते हैं कि आज का जो हमारे पहला प्रशन है उसमें क्या बात पूछी गई है तो देखी जो पहला प्रशन है पूछा गया है कि जोतिवा फूले संबंधित थे जोतिवा फूले वास असोशेशेट विद अब आपसे सीज़ सीदा पूछा हुए कि किस से जुड़े हुए तो चार ओप्शन देखे लेते हैं क्रिषक आंदोलन से चरमिक संख लम अन्दोलन से एंटि कास मूइमेंट और सविरने अवग्या अंदोलन से सीविल डिस ओबिडियंस मूमेंट चार ओप्शन है तो जर्णलिया कभी जोतिवा फूले सहब को पढ़ो गया तो आप आपने आख बंद करके आंसर ला सकते हैं मतलब option देखने के जरूरत भी नहीं थी किस परकार के moment उन्होंने शुरू किये थे उनका संबंद किस से था नहीं थे कोई खास जरूरत कि आप option देखने सिर्फ आके देखना है कहां पे लिखा हुआ है जाती और उसको बस मार्क कर द दिया और उन्होंने अपनी जोनकी धरम पत्नी थी सावितरी भाई पूले उनको बहुत अधिक सायोग किया हर एक मामले में कि आप आगे बढ़ो पढ़ो लिको कोई समस्या वाली बात नहीं तो यह जो चीज़ा होती है बहुत easy होती है कुछ-कुछ question में हम लोग देखते ह अब देखें यह question थोड़ा सा interesting है कह रहा है कि दो सूचिया है आप लोग के पास में एक में बात की हुई है बिल्डिंग्स की दूसरे हैं बात की गई है बिल्डर्स की बिल्डर्स मतलब में ली जिन जो भी राजा थे जो रूरल थे उस साम के किसके दुआरा बनवाई गई है बिल्डिंग्स आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए अब चार option है हमारे पास में सुल्तान गड़ी ल लोग रेगुलरली पढ़ते हैं हमें पता होता है कि कौन-कौन है और किसके दुआरा क्या करवाया गया जैसे कि सबसे पहला option हम दिखते हैं सुल्तान गड़ी इसके बारे मुझे लगता कि most of the लोगों को पता होगा कि किसके दुआर बनवाया गया था और जो इसका आंसर ह नहीं कर सकता ना बिलकुल भी दाय दिन के जोपड़े के लिए सबको पता है कि इसके लिए तो कुतुबूदिन एबक ही जिम्मेदार है तो चार के लिए हमारे पास जो विखल पाएगा वह आएगा अब इस प्रकार हमें दो मिल गए हैं कई भी कभी क्या होता है कि साथ-स मैच करते रहे ना जैसे कि हमें कोई एक भी समझ में आ जा तो उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग को ना ऑप्शन देख लेने चाहिए मिलान वाले में इससे क्या होता है कि बहुत बार ना सिर्फ एक जगहा पर ही उसको सैट किया होता है बाकि हर जगहा पर वह चीज़ गलत कौन यह भी स्थिद्र समझनी है तो आपको मैंने पहले बताए कि धाई दिन का जोपड़ा आपको किलियर है कि इसके लिए तो हम लोग जाएंगे दो के साथ में ठीक है मैंने कुत्व दिन एबक तो दो ही रहेगा इसके लिए तो अब इस स्थिति में क्या होगा कि हम यह कहां पर लिखा हुआ है यहां लिखा हुआ है एक और यहां लिखा हुआ है दो इस तब से हमारा जो अंसर हो जाता है वह हो जाएगा डी सिंपल है तो हर एक option के साथ घूजने के जोट में नहीं पड़ी और हम लोग इन दो की माध्यम से ही अपना जो सही आंसर है वह भी य से पर सकते हैं बिना किसी परेशानी के बहुत ही अच्छी भाष्ण आपके लिए सरल सा एक्प्लेंशन दिया गया है अगला जो हमारा प्रशन है यह स्टेटमेंट वाला है ठीक है तो हर एक प्रकार के प्रशन देख रहे हैं हम लोग variation के साथ में ऐसा नहीं कि मतलब एक त स्टेटमेंट को एंड कर रहे हो तो थोड़ा रूप करके पड़ें क्योंकि बहुत बार यहां पर ना सही के साथ में नहीं भी लिख देता है कि कौन से कथन सही नहीं है तो इस चीजों से भी बचना है जल्दी जल्दी हम लोग जब एक्जाम के प्रेशर में आते हैं तो इतना तेज़ बढ़ जाते हैं कि हम यह देखने ही भूल जाते कि सही नहीं पूछा गया है कि सही पूछा गया अब पूछे की बात हमार से है चंद्रगृत दूइत्या के बारे में शक्विजय के संदर्व में सबसे प्रबल प्रमाण इस नरेश ही रज़त मुद्रा हैं इन मुद्राओं की तो लगबग 33 ग्रेन हुआ करती थी अब आपको क्या गरना है कि मैं आपको साथ-साथ-स इंग्लिश भी दिखा रहा हूं इसका फायदा यह होगा कि आपको थोड़ा सा बाइलिंग्वल जो है मामला थोड़ा कमफोर्टेबल हो जाएगा जो इंग्लिश मीटम वाले हैं वह भी चीज़ समझते जानते चलेंगे लेकिन जब कभी भी आप परिक्षान में बैठें तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि इंग्लिश को पूरी तरह से इग्नोर मत कीजिएगा क्योंकि इंग्लिश के थू ही पॉश्चन पर जो होता है वह हम लोग का सेट होता है और उसके बाद को ट्रांसलेट किया जाता है तो बहुत जगह हम लोग देखते हैं कि गड़बर हो जाती है ट्रांसलेशन जो होना चाहिए है प्रॉपर हम लोग को नहीं मिल पाता है जिस वएसे हिंदी में थोड़ी गड़बर लगती है इंग्लिश पर कहीं पर डाउट होता है पढ़ते रहेंगे तो बहुत एजी हो जाएग आपके लिए मामला और चीज़ा थोड़ा सा अच्छ अब यहां पर दो बात ही चंद्र को द्वित्य के बारे में पूछी गई है अब रजत मुद्राय यानि की पूछ रहा है सिल्वर कॉइंस के बारे में कि सिल्वर कॉइंस इसने बनवाए थे या नहीं आपको पहले तो यही पता होना चाहिए और अगर सिल्वर कॉइंस इस भी पूछाओ शक्विजय पूछिए कि इसकी वजह से इसने चीज़ करवाई थी तो अब कॉइन इसमें चलाए थे या नहीं पहली बात शक्विजय की वजह से चलाए थे या फिर किसी और कारण से यह पता होना चाहिए अब एक खास बाद जब हम कभी भी गुप्त सामराज जाता है कि यह बात तो ठीक है कि सिल्वर कॉइंस थे बट शक्विजय से जुड़ी हुई थी या नहीं यह थोड़ा सा परिशान करेगा तोल के बार में भी कह रहा है अब यह बहुत ज़्यादा डीप चला गया है यहां पर क्योंकि जर्नली हम लोग चीजों को पढ़ते ह हैं बहुत क्विक्ली आप सो लगाते चलें दूसरी बार में फिर को रिव्यू करें जो चूट गया है फिर इनको देखें एक बार कि क्या एक्ट्वल में आंसर निकाला जा सकता है दो मिनिट चार मिनिट लगा करके या फिर समय लगाना वहां पर बेकार है या चीज़े कि नहीं तो इस परकार से भी करेंगे तो भी थोड़ी चीज़ा हो जाएंगी क्योंकि कई बार कोशन से उलजने की वज़े से हम देखते हैं कि आप कोशन पेपर के लास्ट तक ही नहीं पहुँच पाते अंत्र के प्रशना को पता ही नहीं होते और बाद में देखते हैं कि ल अलकुल ठीक है रजत मुद्रा इससे समय बताया चलाई थी शक विजय के संदर्ब में चलाई थी ठीक वहीं जो इसके मुद्राओं का तौल हुआ करता था लगभग 33 ग्रेन पूछा हुआ है इसने तो इसके आसपास कहा जाएगा और ऐसा ही माना जाता है कि 30-33 ग्रेन जुड़ा हूँ अगला दिखते हैं हमारे पर क्या बात पूछी हुए चिह रहा है कि और अलग अलग घटनाए है इवेंट कीजिए चैने प Defense यह लगा दिया तो नेगेटिव मांगिंग वाह अब क्या किया जा अब चीजे याद है या नहीं सबसे पहले तो यह सोचो क्या क्या पूछा हुआ गदर पार्टी की स्थापना इसके साथ में बड़ा दिक्कत हो गई है मामला अब जिसको पता है ना उसको लिए बहुत अच्छा है वह बहुत जिसको नहीं पता वह उलजेगा ठीक है जैसे कि इसके अंदर बंकार्ट को पता होगा Central Assembly बंकार्ट पता है ना नहीं पता होना चाहिए जितने लोगों को पता उनके लिए बहुत अच्छा है भगत सिंग सबको पता है कि भगत सिंग नहीं किया था सारा मामला और खुद व चाहपा और बर्लीन में इंडियन इंडिपेटर्ट कोमेट्टी की स्थापना क्या कर सकते गदर पार्टी की स्थापना तो पता होगी बट इस प्रशन का अंसर अब तभी निकाल सकते हैं को चारों की चारों नहीं पता तो पूरी सम्माहोना की अंसर गड़ बढ़ाए क्योंकि आप नहीं पहुंच पाएंगे इस पैटर्ण पे की पहले कौन था अगर किसी एक को भी नहीं जानते होंगे तो गदर पार्टी की स्थापना 1913 इंडियन इंडिपेंडेंडेंस कमेटी की स्थापना जो बढ़निन में हुई थी यह हुई थी 1915 में चिटगाउं श सिंपल पर इवेंट्स को भी याद रहें तो इवेंट्स को याद रखना है मिस नहीं करना है इसलिए इसके शॉर्ट नोट्स बना लीजेगा कि कहां कहां पर कौन कौन सी पार्टी की स्थापना हुई और खास तो और उत्तर प्रदेश में जो इंसिडेंट हुए बहुत अ आप संस्कृति PCS के सिर्फ प्लेलिस्ट में गाई है हिस्ट्री की और आर्टेंग कल्चर की नहीं बहुत अच्छे प्लेलिस्ट बनाई हुई है मैं नहीं पढ़ाया था हर एक चीज़ बहुत अच्छे से के लिए कि महां जब चीज़ों को जानी है समझे बहुत अच्छे लेक्चर्स हैं आप सभी लोग के एक्जाम्स के लिए ठीक है तो बी आंसर हम लोग के सामने इसका जो एक्स्पलेनेशन यह भी आप लोग के पास चलिए अब देखते हैं अगली बात निम्लिकित में से किसने चिंता मणी भठ द्वारा रचित संस्कृत गरंत शुक्षप बेस्ट है कुछ लिंक नहीं कर सकते हैं दूसरी खास बात यह भी है कि वही जब फैक्ट पता हो तो एटम करना अदर्वाइस छेडशाड मत करना माक्स कर जाएंगे ठीक हैं बहुत सर लोग क्या करते हैं से कि कुछ ऑप्शन ऐसे होते हैं बहुत अच्छे लगते हैं अमी पर इसका सही आंसर जो है मैं सीधे सिधा रता हैं कि आप खुद को रोक नहीं पाएंगे और जब नहीं पता तो फिर उलजेंगे गलत करने की संभाव नाधिक हैं मैं हर बार आपको जब कोशन डिसकुशन करता हूं कि चार कोशन में कनफ्यूस होने मतलब है कि आप जब कंफ्यूस है कुछ भी नहीं पता तो आपके ऑप्षन की सही होने की संभावना 25 पर्तीशत अगर तीन डिएन है तो आपके सही होने की संभावना 33 पर्तीश art मैं confusion संभावने कि आपको इलाव यहां पर उठा सकते हैं चलिए इसके साथ अगला प्रशन देखते हैं देखते हैं चटा प्रशन हमारा क्या कह रहा है तो चटे प्रशन में पूछा गया है नेमलिकित में से अशोक का कौन सा चलाले एक धार्मिक संशलेशन जिस समयन्मे के बारे क्याता है विचर दो फोलोविंग रॉक एडिक्ट आप अशोक का स्पीक्स ऑफ दर इलिचे सिंथे सिंपल सा प्रशन है और त्यारी कर रहे हो तो पढ़े थे अशोक के रॉक एडिक्ट क्या कहते हो नहीं पढ़े पढ़ लिए देखो पढ़ना जरूरी है चीज़े कहीं स करना से मजबूत रखें चीज़ों को ना चोड़ें और अभी समय भी है लगबग 4-5 महीने हैं अपने पास में तो भी अराम से चीज़े हो जाएंगे ऐसे कोई परेशने वाली परेशान होने बात नहीं है जो पढ़े आप समय है तो चीज़े स्वालों हो सकते हैं चार प्रपर मेंशन की हुआ कि सब्सकुंशूब इससलिए सबसे को पाइप अपना संदेश जंता तक हुऊंसा चटे अब उस समय वाट्सैप वगरा नहीं था ना यूटूब भी नहीं था कि वह इस प्रकार से कुछी दो को डिसक्स कर ले तो कुछ नहीं था तो उस समय जो सबसे अच्छी चीज इन्होंने सोची वह यह यह था कि चीजों को लिखवा देते हैं लिखने के बाद क्या हुआ कि कोई जब वहां से गुजरेगा चीजों को जाने गा समझेगा या हमारे सामराज्य की भूमू में परवेश करेगा तो उसको पता लग जाएगा और जिसका सामराज्य है वह यहाजा कैसा विचार रखता है वह क्य बारे में तो होता हैं तो इस प्रकार से आम ऐख शिलालेक और स् publi ही के बारे में हैं , उसली बैसिक पता हुनी जैए के दो होगा हुए बैसे 22 कि dit तो इसका ही कुछ explanation आप लोग के सामें पढ़िये समझे जानते हुए हम लोग बढ़ते हैं आगे और अब देखते हैं हम लोग सात्व प्रश्णी कितना अच्छा सा प्रश्णी पूछा है अलाउदिन खिल जी के बारे में और अलाउदिन खिल जी के लिए ने पूछा है कि जो उसकी विजय थी पस कुछ नहीं करना विजय को काल अनुक असार व्यवस्थित कर दीजिए ठीक है अले फॉलोविंग कॉंक्रेस्ट ऑप लाउदिन खिल जी दे कॉरोजिकल ऑडर सिंपल से वाटेट बार उससे दे कुछ नहीं ऑप्शन में हमारे पास में हैं रड़ प्रशन हम लोग के सामने हैं अब एक प्रशन आपको मैंने ऐसा दिखाया कि एक दो बाते हुए और उससे चीज़े क्लियर हो गई और आंसर भी निकल गया आप एक दो जगा पर हम लोगों देखा कि चार ऑप्शन के वारे में अगर नहीं पता तो कोई फायदा नहीं है प और एक के बारे में हमें पता चल गया लेकिन अब एक तीन चार तो रहा है अब किसके साथ जाना चाहेंगे तो दीके दूसरा जो अमार पास में अप्शन आता है रणधंबॉर रणधंबॉर की जो विजय थी है हुई थी तेरा सो एक में इसके बाद में चो है वह आता है चिताओर थेरा सो तीन में और फिर चिताओर के बाद में अगर हम देखते तो बीच में अनेक वह रही लेकिन वारंगल जो है इसकी अंतिम कुछ विजयों में से एक था तेरा सो दस इसके लिए जो डेट है है मानी जाती है ठीक है अब तो समस्या नहीं है अब तो आंसर आ यहां पर नहीं रहोगी इतना के लिए हैं सिंपल मामला चलें फिर आगे चलिए सी बैटल देख लिए इसकी कुछ महतवपून बैटल से आप लोग के सामने हैंगी यहां पर जहां पर इसने जीत दर्श की थी अगरा देखते हैं आठवा प्रश्न क्या कह रहा है अलग अल यूड़ा का यूड़ बैटल बीदा चार है इसमें देखने वाली बात यह है कि कामवन चीज्प एगरा का ती 1724 में दक्षिन भारत की एक बैटल है निजाम उन मुल्क और मुबारिस खान के बीच में यह हुई थी जो दक्कन का सूवेदार था ठीक है अब सबसे पहला इवेंट हमें यहां पता लगाता है कि 1724 में जब शकर खेड़ा का इनुगा तो पहले हम लोग के पास में तीन आना चाहिए अब काईदे से इसके एसाब से हमें पिया पता लग जा रहे है कि आंसर क्या है क्योंकि सबसे पहले एक रूप में तीन तो इनोंने सिर्फ यहां प तो देखें बेदरा का युद जो है है युद हुआ था 1759 में किस-किस के बीच में हुआ तो आप लोग को यह भी पता होना चाहिए अंग्रेज और डच के बीच में हुआ था यहां पर पॉटो नोवा का जो यह बैटल था यह हुआ था 1781 में है और इस्ट इंडिया कंपन और 1845 में जब ही हुआ था तो इस्ट इंडिया कंपनी और सिक के बीच में हुआ था यह तो यह है इस्टितिते सारी तो अब इसे साप से देखो हम लोग का क्या बारती है वबस्ता भी आंसर निकली रहा है और सिक्वेंस के इसाफ से हम पता लग रहा है कि सबसे पहले थ्र फोर फोर के बाद में फिर टू और फिर बन तो भी सिदे से आंसर है तो बैटल्स भी पढ़िए अच्छे से पढ़िए जितने अधिक बैटल्स आप लोग याद कर सकते हैं सिक्वेंसिंग कर सकते हैं चीजों को कर लीजिए क्योंकि एक्जाम में किसी भी रूप में सभी सकते हैं चलिए मावला इतना सारा के लिए है आप लोग को सिक्वेंसिंग भी यह शकर खेडा बैदरा पोटो नुवा और मुझकी भी सही आंसर चलिए आगे बढ़ते हो देखते हैं हमारा नौप प्रशनी क्या कह रहा है बहत सिंपल सा प्रशनी है यह कह रहा है सिंदु इस मामले में हैं कि यह है एक duycript है और फट का मतलब है कि अगर आंसर पता है तो पता है अगर नगा पता तो फिर नई पता उलज नहीं सकते हैं अब क्या कर सकते हैं अब धोला वीरा भकत्राव अपपा कोड़ीज मोहन जोदरो, एवम लोथल, काली बंगा और रोप्ड, किसके आजाना चाहेंगे, अगर कहीं पे भी कोई इंसान जो मेंन साइट है, जैसे कि हरपा और मोहन जोदरो, इस बीच में कोई जोदरो, जिसको पता वो कन्फ्यूज नहीं होगा, जिसको नहीं पता जोदरो, लेकिन फैक्ट है, तो इसका दो आंसर है, क्या होगा, मोहन जोदरो और लोथल, यह दो जगाया ऐसी है, जहां से सभी चेज़ा ही है, बोट के मॉडल भी मिले है, चित्र भी मिले है, तो C आंसर इसलिए हमारा रहेगा, ठीक है, और हडपा सब बैदा को थोड़ा सा पढ़ लीजे, क्योंकि अलगलग चीज पूछता है, जरूरी कभी चावल पूछेगा, कभी पशुप पूछेगा, कभी मूर्ती पूछेगा, पर पूछ लेगा, पूछ खिपनी मर्जी है, जैसा आयो को ठीक लगे, ठीक है, अगला प्रशन जो है, हमारा वा कह रहा है कि प्रतम अंत्रिम रास्ट्य सरकार की घोशना की गई थी, डेट पूछ रहा है में लिए, इंगलिश में देखेंगे, तोड़ा इजी लगे, कभी अगला पूछ रहा है, अब देखिए, यह बात कर रहा है गोशना की, दो तरह की चीज़ों होती है, गोशना और एक गठन, यानि की फॉर्मेशन, तो यह आप लोग को पता होने चे, गठन किया गया था, वह किया गया था, 2nd of September 1946 को, पंडित जवारलाल नहरूजी के नित्रतु में, ठीक है, तो डेट इस प्रकार से चलेंगी, याद रखेंगा, दुवारा कुछ भी पूछ सकता, की बार यहां खोशना पूछे हो सकता, गठन पूछे लग लिए बाग, तो इसका फॉल्विंग स्थूपा, तो अब चार हमार पास स्थूपा गए, भोध गया, घट्षाग, अमरावत्ती और नागरजुन कॉंटा, फैक्ट है फिर एक बार और फैक्ट यदि पता है, तो मैं इतना ही कहूँआ कि लगा दो आंसर जल्दी से, और अगर नहीं पता तो फिर छोड़ दो प्रशन, क्यों नेगेटिव मार्किंगों फसना है, क्या जरूरत है, अभी आप लोग समझ ले रहे हैं, तो आगे थोड़ा एक बार स्थूपों के बारे में पढ़ लिजेगा, अब पढ़ने का समय नहीं है, तो एक वीडियो देख लिजे, उत्तर प्रदेश विरोध में किसने ब्रिटिश सरकार की नाइटिट की उपादी को लटा दिया था, अब यह जो इस्तिति है बिलकुल इतनी जादा असान है, आप कोई भी किताब उठा के पढ़नेजे, हर किताब में कोई ये बात पता चल जाएगी, कि रविंदर नाथ टैगोर ने अपनी इनाइटिट की उपादी वापस की थी, और जलिया वाला बाग हतिया कान की वजह से ही की थी, किलियर है, शॉट आउट है, कुछ भी नहीं उलजना, क्यों शंकरन नायर के पास में जाना है, क्यों रामेश वर सिंग को समझना है, क्यों मुहमद अली जिन्ना को समझना है, जो इनसान हमेशा अपने लिए सोचता था, वो इनसान कैसे ही अपने लिए कोई टाइटल को वापस कर सकता है, ये आदमी कहीं भी कुछ रिजब नहीं करता है, ठीक है, तो सही आंसर, रविंद नाना ट्याग और भी, कोई बेवजा उलजना के सभात में नहीं है, इसके अ देखो, इतना आसान प्रशने हैं ना, कि सत्य सोधन समाज जो होता है, वह आप लोग बार बार पढ़ते हैं, कि सत्य सोधन समाज कब स्थापित हुआ, किस ने स्थापित किया, उद्देश ये क्या था, वगएरा वगएरा कारिक्रम चीज़े हम लोग पढ़ते हैं, राज जोतिवा फिले नहीं उलजना, सी आंसर है, इनके द्वारा ही है महतोपून कारे किया गया था, सत्य सोधक समाज की स्थापना का मुख्य उद्देश है, सत्य की खोज करना ही था, ठीक, इससे जोड़ा एक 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 स्थापित के सामने, चलते हैं और आज की वीडियो में सिर अच्छा लगा होगा, कोशन डिसकेशन पसंद आया है, तो वीडियो बाके साथे तक जरूर शेर करना है, लाइक की बना नहीं जाना है, हाँ, इसके साथ एक नातुपून बात यह भी है, कि कोई भी टापिक समझना है, तो पूरी सीरीज उत्तर परदेश की जो है, उत्तर परदेश, स्पेशल, जो विशेश परिक्षा अनाउंस की गई थी आयोक के दोवारा, उसके संबन्द में इथियास, कला और संस्क्रिती, दोनों ही अलगलग सक्षन हम लोगों ने अपने प्ले लिस्ट में शामिल किये हुआ, आप लोग जाईए, देखिए, सारे एक जाईए, था जाईए, तक्री जाईए, विशेश, में बादफ सक्षाण सक्रित चाह्यूंग, प्लेच के खिए.